Success Mantra. We shape future.
Hello everyone, welcome you all in today's the Hindu news analysis. So आजकल सुप्रीम कोर्ट भी एक्शन में है भाई, और अभी रिसेंटली झारखंड में भी हाई कोर्ट ने सुओ मोटो एक्शन लिया है द इंसिडेंट ऑफ रेप। तो चलिए उसमें भाई कोर्ट्स भी एक्शन ले रहे हैं, अच्छी बात है। एंड सुप्रीम कोर्ट के एक्शन के पे बात करें तो अभी रिसेंटली बहुत सारी बातें हुई, हिमाचल प्रदेश का इंसिडेंट हुआ, तो आपके पास इस सेशन में पॉलिटी में काफ़ी कुछ है पढ़ने के लिए, है ना। काफ़ी कुछ से मेरा मतलब है काफ़ी कुछ लिटरली, कि आप डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, राज्यसभा के इलेक्शंस के बारे में पता होना चाहिए, हाउसेस के बारे में पता होना चाहिए, इलेक्शन के बारे में पता होना चाहिए, इलेक्शन कमीशन के बारे में पता होना चाहिए, राइट टू वोट के बारे में पता होना चाहिए। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे सेगमेंट्स हैं जिससे आपसे क्वेश्चन आ सकते हैं, जिसको ऑब्वियसली हम लोगों ने जब क्लास में किया तो we discuss in very length कि हाँ क्या क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से एग्जामिनर आपसे सवाल पूछ सकता है। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आपने dullb का वो पॉलिटी का मैराथन भी देखा होगा फिर भी आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, because it is 160 question and 160 question कुछ कहलाता है। 160 क्वेश्चन में कम से कम आपके 100-110 टॉपिक तो क्लियर हो जाएंगे, राइट। चलिए तो आज के द हिंदू पे देखते हैं क्या क्या चीज़ है भाई। सबसे important immunity for legislatures taking bribe case हुआ करता था काफ़ी टाइम पहले, जेएमएम ब्राइबरी केस, लॉ स्कूल में पढ़ोगे तो खैर जब हमने पढ़ा था जेएमएम ब्राइबरी केस तो उसको कहा गया था कि सही है, है ना, यहाँ पर ब्राइब लेना। तो चलिए हमारा भी अब ठीक हो गया, उस समय डाउट्स था, we also use to ask our professors कि भाई ये गलत है, ये तो ब्राइब लिया हुआ है, तो वो भी कहते थे अभी क्या कर सकते हैं, अब कोर्ट ने कह दिया तो कह दिया। और सुप्रीम कोर्ट ने दो बार कहा, एक बार नहीं दो बार हुआ कहानी है पीवी नरसिम्हा राव के केस में। बट अभी बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली उसको टेक डाउन कर दिया है एंड बात करेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं। Next is regarding the index, women business and law index. अभी रिसेंटली एक कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज का रिपोर्ट भी आया, तो ये भी देखना जरूरी है। That is of the COP 14 of CMS in Samarkand. India 3 stage nuclear programme, India का थर्ड सेकंड स्टेज इंडिया में एंटर कर गया है 3 स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम का, क्या है उसके बारे में बात करेंगे। And the last is world wild life day, कि कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो थर्ड मार्च वाइल्ड लाइफ वैसे भी न्यूज़ में है। एक कंक्लूड पिक्चर हम आपको जरूर देने की कोशिश करेंगे। Immunity for legislatures taking bribe, Supreme Court के 7 जज बेंच ने कहा no immunity to political leaders for taking bribery, Supreme Court. इस पे खैर बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना अपना ओपिनियन दिया और कांग्रेस ने एक बात भी अच्छी बोली, वो बात ठीक भी थी कि हॉर्स ट्रेडिंग जो होता है उस पर भी रोक लगाया जाए, कि जिस तरफ से मिसयूज़ किया जाता है किसी भी एक्ट का, यहाँ पर 10 शेड्यूल की बात हो रही है, एंटी डिफेक्शन का जो मिसयूज़ हो रहा है जो रूलिंग गवर्नमेंट करती है और अभी कर रही है, तो इसके बारे में भी कुछ कर किया जाना चाहिए। अब देखिए जब होता है तब होगा। अभी के लिए बात करें तो 7 जज बेंच ने फाइनली ये कहा कि, अ, who legislatures who take bribe to vote or speak in a certain manner in the house are not immune from prosecution.
पहले ये, अ, कंडीशन था। बेसिकली ये इम्यूनिटी की बात क्यों की जा रही है ये पता होना चाहिए आपको कि भाई ये इम्यूनिटी ऐसे क्यों बीच में अचानक से क्यों आ गई। इम्यून तो कोई भी नहीं होता ब्राइबरी लेने पर, लेकिन देखो क्या है, लेजिस्लेचर्स के साथ, लेजिस्लेचर के साथ ये प्रोविजन है under article 105 of Indian constitution and article 194, ठीक है। इन दोनों प्रोविजंस में आपको ये दिया गया है कि they are immune from, uh, any kind of things in the houses. अगर वो हाउस में कुछ भी बोलते हैं एक्सेप्ट सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को आप कंडक्ट को डिस्कस नहीं कर सकते हैं एज ऑफ आर्टिकल 122 एंड 121, तो उसके बाद आप इम्यून हैं। ये डिफरेंट है आर्टिकल 19(1 ए से। 19(1 क्या है, freedom of speech and expression, जो एब्सोल्यूट नहीं है, वो क्वालिफाइड है। 19 क्लॉज 2 में उसके एक्सेप्शंस भी दिए गए, decency, public order, morality, contempt of court, इस पे आप नहीं कर सकते, सॉवरेनिटी, इस पे आप नहीं बोल सकते, बाकी आप जो बोलना है बोलो। बट लेजिस्लेचर्स को यहाँ पर इम्यूनिटी मिला हुआ है, चाहे वो स्टेट लेजिस्लेचर की बात हो, चाहे वो पार्लियामेंट की बात हो, है ना, चाहे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की बात हो, they are immune from speaking anything in the houses. अब ये इसीलिए दिया गया because आप आराम से, आप खुल करके अपनी बातों को रख सके और अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज को बेटर रिप्रेजेंट कर सके। तो उसका गलत फ़ायदा भी उठाया जाता था कि लेजिस्लेचर्स बेसिकली पैसा दे करके वोट कर देते थे किसी के लिए। अभी जैसे क्रॉस वोटिंग हुई राज्यसभा में, एक वो इसका एग्जाम्पल आपके सामने। प्लस दूसरी बात ये है, speak in a certain manner, ये याद करो महुआ मोइत्रा का केस आया था रिसेंटली, जिस पे लोकसभा एथिक्स कमेटी बैठी थी। महुआ मोइत्रा का केस जिन्हों, जिनके ऊपर ये एलिगेशन थे, उन्होंने गिफ्ट्स लिए हैं to ask question in the parliament, ये भी बहुत बड़ा क्राइम है, ये भी ब्राइबरी है। तो इस जजमेंट से सुप्रीम कोर्ट ने ओवर रूल कर दिया अपने 1998 जजमेंट को, JMM bribery case. JMM is basically Jharkhand Mukti Morcha, Shibu Soren की पार्टी है। अ, शिबू सोरेन बेसिकली उस टाइम के झारखंड में थे और उनके ये एलिगेशन था कि उन्होंने पैसे देकर के वोटिंग की है, ठीक है। बाद में ये भी चीज़ हुआ कि भाई उन्होंने मतलब पैसा तो लिया बट वोट नहीं किया, इस ऐसा भी एक केस बना था जिसपे भी कोर्ट ने कहा था कि नहीं इसमें फिर ब्राइबरी नहीं है, विच ग्रांटेड इम्यूनिटी, और उसका कोर्ट ने भी इनको इम्यूनिटी दी थी शिबू सोरेन को। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हम लोगों ने देख लिया, आर्टिकल 105 एंड 194, ये दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट चलें, the powers and privilege immune should be defined by the law, वो टाइम टू टाइम डिफाइंड होता है। और it is, it must be clarified here the privileges do not extend to the president और governor who is also an integral part of the parliament और स्टेट लेजिस्लेटर। जब हम पार्लियामेंट पढ़ते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं, Lok Sabha, Rajya Sabha and president. President is a not a member of parliament, तभी उनको इम्यूनिटी नहीं मिलती है। इम्यूनिटी केवल मेंबर्स के लिए, अटॉर्नी जनरल भी बैठते हैं उनको भी इम्यूनिटी नहीं मिलती, ठीक है।
1998 में केस हुआ पीवी नरसिम्हा राव। 1993 में झारखंड मुक्ति मोर्चा, शिबू सोरेन की पार्टी थी, एलिगेशन था कि MPs were accused of taking bribes vote against the no confidence motion against the PV Narasimha Rao government. ठीक है, द एपेक्स कोर्ट ने 3-2 के मेजोरिटी से हेल्ड किया था और कहा था कि लेजिस्लेचर एंजॉय करते हैं इम्यूनिटी, लेकिन फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने Sita Soren versus Union of India में इस डिबेट को ही खत्म कर दिया और ये भी कहा कि भाई ब्राइबरी जो है गलत है, चाहे वो लेजिस्लेचर्स लें, and they are not immune, they have to face the prosecution if they do so. ठीक है, तो ये बात को याद रखिएगा, कहीं ना कहीं इस जजमेंट का इम्पैक्ट पड़ेगा हिमाचल प्रदेश वाले एस्पेक्ट पे, और आगे जाकर के मे बी सुप्रीम कोर्ट कुछ ना कुछ बात करे regarding the anti defection law. ठीक है, क्योंकि 2/3 still is being misused. Now women business and law index, World Bank basically इस इंडेक्स को रिलीज करता है। जब भी आप किसी इंडेक्स को पढ़ें तो एक बात सबसे पहले याद रखिए कि उसको रिलीज कौन करता है। कुछ याद रखो चाहे ना रखो, ये बात जरूर याद रखो कि उसको रिलीज कौन करता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, <clears throat> वर्ल्ड बैंक रिलीज करता है इस इंडेक्स को, legal rights of men and women के रिगार्डिंग। ठीक है, इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में डीपीएसपी भी है, आर्टिकल 39 एंड 38, equal pay for equal work, 39 B के बारे में इस बारे में बात, 39 ए ये वाला ये बात करता है equal pay for equal work के बारे में, इक्वालिटी के बारे में। और इस बार इंडिया की रैंकिंग कितनी है, 113 आउट ऑफ 190, कोई ज़्यादा अच्छी रैंकिंग नहीं है। And it is a part of SDG also, gender equality, sustainable development goals. इसको ध्यान से रखिए, कहीं चिपका के याद कर ही लो sustainable development goals, because examiner tend to ask such questions. Highlights of index की बात करें तो ये 10th एडिशन था और ग्लोबली कोई कंट्री फुल स्कोर सिक्योर नहीं कर सकता। ऑब्वियस है कि भाई वो इक्वालिटी नहीं आ पाती है। India's ranking is 113। Indian women enjoyed 60% of the legal right given to the men as per the new report, lower than the global average of 64.2%. Global average ये है कि पूरे विश्व में महिलाएं 64.2% राइट को एंजॉय करती हैं irrespective of their men counterpart. However, in India the scenario is different. It is 4.2% lower than the global average, that is 60%. ठीक है, तो ये थोड़ी सी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, देखने वाली चीज़ें हैं ये। अच्छा, इस अभी इसी साल, अ, लास्ट ईयर जो नोबेल प्राइज़ मिला था इकोनॉमिक्स का, वो भी कहीं ना कहीं इसी चीज़ के लिए भी मिला कि जो वुमेन का वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन है वो कम होते जा रहा है due to pregnancy, contraceptive and various things. ठीक है, वो किसको मिला था? क्लॉडिया गोल्डिन को। तो ये बातें याद रखो, ये सब चीज़ें आपस में कनेक्ट हो जाती हैं। चलिए नेक्स्ट है India's 3 stage nuclear power programme. Basically देखो, प्राइम मिनिस्टर ने अभी विटनेस किया, सेकंड स्टेज को उन्होंने ओपन किया है ना, ये कहा तो कलपक्कम तमिलनाडु में, राइट, कलपक्कम तमिलनाडु में ये एटॉमिक पावर स्टेशन है, कलपक्कम तमिलनाडु।
और ये पी एफ बी आर है basically prototype fast breeder reactor, इसको याद रखना, प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर। ये 3 स्टेज न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम है जो कि फॉर्मुलेट किया गया था होमी जहांगीर भाभा के थ्रू इन 1950s में to achieve the security and, uh, this, uh, nuclear security को अचीव करने के लिए बेसिकली ये किया गया। 3 स्टेजेस कौन-कौन से हैं? Natural uranium full pressurised heavy water reactors, fast breeder reactor जो अभी सेक-, अभी चल रहा है, advance nuclear power system and thorium. Basically जो इसमें थोरियम ही यूज़ किया जाएगा, 1 टू 2% ग्लोबल थोरियम यूरेनियम रिजर्व ही है इंडिया में, लार्ज शेयर है नहीं, तो हम थोरियम का ही इसमें यूज़ करके आगे बढ़ेंगे। इंडिया ने पहला न्यूक्लियर टेस्ट 1974 इंदिरा गांधी के रिजीम में किया था, पोखरण के नाम से, smiling Buddha. That was not, uh, that much successful. And second test which was successful in 1998 during the Atal Bihari Vajpayee tenure and it was Operation Shakti, ठीक है। Uh, एंड इसमें डेटोनेशन हुआ था एक फ्यूजन और दो फ्यूजन बॉम्ब्स का, तो it was a complete success. तो ये दो चीज़ें, उसके लिए यूएस के सैंक्शंस भी लगे थे। World wildlife fund, world wildlife day basically मनाया जाता है 3 मार्च को। अभी रिसेंटली वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज देखो, एक तो कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज के कारण, ये याद रखना, क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। फिर उसके बाद इसके अलावा देखोगे तो बहुत सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स है। अभी रिसेंटली जब वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया गया सेकेंड फरवरी को, तो इंडियन गवर्नमेंट ने 5 अलग वेटलैंड्स का नाम नोटिफाई किया, तो टोटल 80 वेटलैंड्स हो गए इंडिया में। उसके बाद नेशनल पार्क्स के बारे में भी बात होती है, हेमिस नेशनल पार्क, प्लस ये बिग कैट अलायंस के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, in the lines of international solar alliance big cat alliance भी स्टार्ट कर रही है गवर्नमेंट। तो ये कुछ चीज़ें हैं। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे पहली बार सेलिब-, अ, प्रपोज किया थाईलैंड ने यूएनजीए को 2013 में, फिर फाइनली 2014 में उसको एक्सेप्ट कर लिया गया। इस बार का थीम क्या है? Connecting people and planet, exploring digital innovation in wildlife conservation. कि आप वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन में कैसे डिजिटल का यूज, डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज़ करके उसको बेटर कर सकते हैं, बेसिकली यही चीज़ है। इसमें अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आप प्लीज़ नेशनल पार्क के साथ प्रिपेयर करो। दूसरी बात, आप इसको, अ, बिग कैट अलायंस के साथ इशू करो, बीसीए के साथ, ठीक है, बिग कैट अलायंस के साथ इसको पढ़िए आप। थर्ड इज रामसर साइट्स के साथ पढ़ो, because there are 80 Ramsar sites. And most importantly Hemis national park के बारे में पढ़ो, because Hemis national park is in Ladakh. And most importantly यहाँ पर स्नो लियोपार्ड्स मिलते हैं इंडिया में, यहीं पर पाया जाता है स्नो लियोपार्ड पूरे नेशनल पार्क में, यहीं पर Hemis national park Ladakh. Plus big cat alliance में आप जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के बारे में पढ़ो, because it was the place जहाँ से प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था। Jim Corbett national park Uttarakhand, Uttarakhand में एक और है राजा जी है, जिम कॉर्बेट है ना, तो इन सब के बारे में थोड़ा रखो।
कुछ क्वेश्चन है, at how many seats does the party need to have a majority in Rajya Sabha? It's 121। Which of the following day celebrated on March 1? बताइए। वेस्ट पिकर्स डे है। इंटरनेशनल वुमेन्स डे कब होता है? एट्थ मार्च, अभी आने वाला है। The centre has fixed the minimum support price for 23 अलग अलग आइटम, जिसमें टोबैको भी है, ये याद रखना। What is the name of the recent biennial maritime exercise held in India, Sri Lanka and Maldives? It's Dosti 16. States reported the highest number of leopards. It's Maharashtra, uh, sorry, Madhya Pradesh. तो इनको थोड़ा सा याद रखो कि क्या-क्या चीज़ें हैं नहीं है न्यूज़ में, ये बहुत बेसिक एलिमेंट्स हैं, पूछा जा सकता है एग्जाम में, right? And if you have any doubt you can mention the comment section. Thank you, that's all from my side.